नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों आप सबके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ लेके आए हैं कि SSC के तरफ से बहुत बढ़िया vacancy निकाला गया है। तो आइए हम लोग जल्दी से देख लेते हैं जो इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट सब है। ओके, तो दोस्तों यदि आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आपको यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा। ओके, और आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो दोस्तों आइए जल्दी से देखते हैं कि ये कौन सा पोस्ट है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये जो है पोस्ट का नाम head constable है और ये आपका जो है Ministerial पोस्ट है Delhi police में। ओके, और इसका जो एग्ज़ाम जो कंडक्ट करेगा वो SSC की तरफ से कंडक्ट किया जाएगा। तो आइए सबसे पहले जो इसका ये इंपॉर्टेंट जो डेट सब है, तो इसका जो इंपॉर्टेंट है डेट कि आपका कल से ही, मतलब जैसे कि सेवनटीन्थ मई से ही इसका अप्लाई स्टार्ट हो चुका है। और ये मतलब जैसे SSC क्या करता है कि जिस दिन से अप्लाई स्टार्ट होता है उसी दिन आपका जैसे पूरा जो है ये इसका नोटिफिकेशन अपलोड करता है। कुछ दिन पहले करना चाहिए लेकिन ऐसा आपका नहीं करता है, जिस दिन से स्टार्ट होता है उसी दिन करता है ना। तो ये कल से अप्लाई इसका स्टार्ट हो चुका है और जो मतलब लास्ट डेट है इसका अप्लाई का वो आपका सिक्सटीन जून है। ओके, तो वन मंथ का टाइम है, तो ये आप लोग सिक्सटीन जून तक इसका अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन पहले ही अप्लाई कर लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। ओके, क्योंकि लास्ट टाइम आके आपका आ, आ, साइट थोड़ा जो है स्लो हो जाता है तो ये अप्लाई करने में डिफ़िकल्टी होती है ना। आइए अब आप इसका जो है पेमेंट सत्रह जून तक कर सकते हैं और जो मतलब जैसे कि ये ऑफलाइन चाहते हैं पेमेंट करना चालान के द्वारा तो वो बीस जून तक इसका अप्लाई कर सकते हैं, मतलब जैसे कि चालान जमा कर सकते हैं। ओके, लेकिन आपका यदि कुछ करेक्शन हो जाएगा, मतलब जैसे कुछ मिस्टेक हो जाएगा, तो आप उसको जो है करेक्शन करने के लिए भी ये पाँच दिन का एक ये विंडो जो है करेक्शन विंडो ये करेगा आपका जो है ओपन करेगा इक्कीस जून से पच्चीस जून। लेकिन मतलब जैसे आप लोगों को यही कहेंगे कि आप लोग अच्छा से दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, जितना बार हो ये देख के अप्लाई करिए। ओके, कुछ भी आप मिस्टेक मतलब ना करें, क्योंकि आप जैसे मिस्टेक तो कर देते हैं और फिर आपको लगता है कि नहीं आ, हमको ये करेक्शन करना है, और ये क्या करता है SSC आपसे जो है चार्ज लेगा फिर। और अभी क्या है कि आप जैसे मतलब आ, ये अप्लाई करने में तो चार्ज एस सी एस टी और मतलब जो भी महिला कैंडिडेट है अधिकतर का मतलब जैसे कि चार्ज नहीं लगता है SSC के एग्जाम में, लेकिन आप करेक्शन करिएगा तो ये सभी से चार्ज जो लेता है दो सौ रुपया। ओके, और इसमें भी लगेगा। और आप यदि सेकेंड टाइम करते हैं करेक्शन, आप मतलब जैसे ये एक टाइम में भी रह गया कुछ, तो आपसे फाइव हंड्रेड जो लेता है। इसलिए आप ये फालतू का दो सौ रुपया क्यों दीजिएगा, आप अच्छा से सही से देख के अप्लाई करिए, जो कोई भी आपको करेक्शन करने का ज़रूरत ना पड़े। ओके, जो भी आपको करना है करेक्शन आप मतलब अच्छा से कर सकते हैं अप्लाई से पहले ही। ओके, अप्लाई के बाद करेक्शन का झंझट आप ना रखें, क्योंकि पैसा एक्स्ट्रा पैसा क्यों लगाना। ओके, तो दोस्तों आइए ये आपका जो है एग्ज़ाम जो होगा कंप्यूटर बेस्ड आपका जो एग्जामिनेशन इसका होगा वो सितंबर में दिया है। तो अभी आपके पास आ, मतलब जैसे अच्छा खासा टाइम है, है ना, तीन से चार महीना का टाइम है। तो जो लोग भी चाहें इसका मतलब अच्छा से तैयारी करना तो कर सकते हैं। तो आइए अब ये हम लोग जो सबसे पहले जो देख लें कि इसमें vacancy कितना है और यह किस लेवल का जॉब है। ओके, तो दोस्तों ये जो है ये लेवल बहुत ही अच्छा है, आपका जो लेवल फोर का जॉब है, जो मतलब जैसे ये डाटा एंट्री ऑपरेटर आपका जो लेवल चार का रहता है, और आपका जैसे ये सी एच एस एल में पी एस ए जो रहता है, पोस्टल आपका असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट, ये सब आपका जो लेवल चार का रहता है। बेसिक जो आपका स्टार्ट होगा वो जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रहेगा, और सब कुछ अलाउंस जो मिला के आप समझिए चालीस हज़ार से आपका जो है मतलब आसपास और ऊपर आपका जो है सैलरी रहेगा, रहेगा क्योंकि डी ए तो इंक्रीज ही करेगा जब तक ये ज्वाइन करवाएगा, तो आपका सैलरी जो है चालीस हज़ार से ऊपर ही रहेगा। तो आ, आप लोग इसका अप्लाई ज़रूर करें। ओके, जो भी इसके लिए एलिजिबल हैं वो लोग। तो आइए ये सबसे पहले vacancy जो देख लें, ये मेल के लिए जो है head, head constable main male के लिए आपका ओपन vacancy जो है, आ, मतलब जैसे ओपन का अर्थ होता है सभी के लिए, इसमें से अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आपका जो पाँच सौ तीन पोस्ट है, फाइव हंड्रेड थ्री, और जो मतलब एक्स सर्विसमैन है उनके लिए इसमें स्पेशल फिफ्टी सिक्स जो है पोस्ट दिया गया है। तो एक्स सर्विसमैन के लिए भी ये अच्छा खासा चांस है। ओके, ये क्योंकि आपका जो लेवल चार का जॉब लेने के लिए। और जो फ्रेशर है, मतलब जैसे जो तैयारी करते हैं, जो भी ये मतलब एक तरह से ओपन vacancy के लिए जो एलिजिबल है वो पाँच सौ तीन vacancy पे फाइट कर सकते हैं मेल। ओके, अब आइए, अब फीमेल के लिए भी है आपका मतलब अलग से, और इसमें आ, मतलब जैसे पीडब्ल्यूडी के लिए भी फिफ्टीन vacancy जो है रिजर्व है। ओके, हाँ, मतलब जैसे ये ओपन, ये ओपन कैटेगरी का फिफ्टीन पंद्रह vacancy जो है वो आपका ये दिव्यांग के लिए रिजर्व है। ओके, अब आइए, अब यहाँ पे महिला के लिए जो है आपका जो है टोटल दो सौ छिहत्तर है, अच्छा खासा चांस है। जो महिलाएं थोड़ा उनका फिजिकल जैसे कि ठीक है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा चांस आया है। इसमें आपका जनरल का एक सौ उन्नीस है, ई डब्ल्यू एस का अट्ठाईस है, ओ बी सी का सड़सठ है, एस सी का थर्टी टू है और एस टी का थर्टी है। ओके, आप जो इसी तरह इसमें जो देख लीजिए दो सौ सत्रह जनरल you are का है, ई डब्ल्यू एस का पचास है, ओ बी सी का एक सौ तेईस है, एस सी का फिफ्टी नाइन है, एस टी का फिफ्टी फोर है, और टोटल आपका फाइव हंड्रेड थ्री vacancy है। ओके, और आप जो इसी तरह मतलब जैसे ये एक्स सर्विस में अपना जो कैटेगरी वाइज चौबीस है, ई डब्ल्यू एस का छः है, ओ बी सी का चौदह है, एस सी का छः है, एस टी का भी छः है, और टोटल आपका छप्पन vacancy है। तो अच्छा खासा है, आप लोग जो मतलब जैसे मतलब एक्स सर्विसमैन है तो आप अच्छा से अप्लाई इसका जो कर सकते हैं और एग्जाम दीजिए, निकलने का चांस रहेगा। ओके, तो दोस्तों आइए अब हम लोग जो है देख लेते हैं इसका क्वालिफिकेशन क्या है, इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है जो आ, इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे पहले मतलब जो है ये एज लिमिट है ना, ये जो है दोनों चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम लोग जल्दी से देख लेते हैं। चलिए दोस्तों, जैसा कि देख रहे हैं आप लोग कि इसके लिए जो मतलब एज लिमिट है और अप्लाई कौन कर सकते हैं, तो जो भारतीय नागरिक हैं, सिटीजन ऑफ इंडियन, मतलब जैसे इंडिया, तो वो इसका अप्लाई कर सकते हैं, मतलब जो इंडियन है ये इसका अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और एज लिमिट है वो आपका 18 से 25 है, है ना, इसका 18 से 25 है जो जनरल के लिए है, है ना। तो मतलब जैसे कि आपका जन्म ये दो एक उन्नीस सौ संतानवे से पहले नहीं होना चाहिए और आपका एक एक दो हज़ार चार के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए, है ना। और इसका जो मतलब जैसे एज काउंट कर रहा है एक एक दो हज़ार बाईस तक, तो अठारह से पच्चीस जिनका भी जनरल में है तो आप ये अप्लाई कर सकते हैं। और जिनका मतलब जैसे कि ओबीसी में है तो उनको जो है तीन साल का मिलेगा, है ना। तो मतलब जैसे अठारह से अट्ठाईस, और जो एस सी एस टी हैं उनको पाँच साल का मिलेगा, तो उनके लिए अठारह से तीस। ओके, तो आपका ये जो है मतलब एज लिमिट है, तो आप लोग इसका अप्लाई अच्छा से कर सकते हैं जिनका भी एज इस रेंज में है। ओके, आइए और अब हम लोग इसका जो है देख लें कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है। तो दोस्तों देखिए, ये आपका जो है नाइन नंबर पॉइंट, आपका ये जो है इसेंशियल क्वालिफिकेशन है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं मांग रहा है, आपका सिर्फ जो है टेन प्लस टू पास होना चाहिए। अब जैसे कि बहुत सारे कैंडिडेट ये भी पूछेंगे कमेंट्स करके कि मतलब जैसे वो ये अभी ट्वेल्थ में ही है, है ना, मतलब जैसे कि ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देंगे और ये अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, तो नहीं, आप नहीं कर सकते हैं। आपके पास ट्वेल्थ पास का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ओके, तभी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें साफ साफ आपका जो है लिख दिया है ये टाइम ऑफ फिलिंग ऑफ ये एप्लीकेशन फॉर्म, आप जो है टेन प्लस टू पास होना चाहिए, आपका पास होना बहुत ज़रूरी है, मतलब जब ये आपका जो लास्ट डेट जब है इसका फॉर्म फिलिंग का तब तक। ओके, और सेकेंड जो चीज़ है आपका typing speed thirty word per minute आपका इंग्लिश में, और, और या तो ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट आपका हिंदी में, आ, मतलब जैसे होना चाहिए, दोनों में से कोई एक, आ, ऐसा नहीं है कि दोनों स्पीड चाहिए। तो ये मतलब जैसे आ, एक तरह से ऑफिशियल जॉब भी हुआ है ना आपका, मतलब जैसे कि ये ऑफिस में आपको ये जॉब करना पड़ेगा, लेकिन इसमें थोड़ा फिजिकल टेस्ट भी है। तो आइए हम लोग वो सब के बारे में अच्छा से देख लेते हैं। और जहाँ तक है तो जो मतलब तैयारी में है, ये आपका जो लेवल चार का जॉब है, अच्छा जॉब है, और जो थोड़ा फिजिकल जो है निकाल सकते हैं, मतलब उनको जो लगता है कि उनका जो फिजिकल सही है वो क्वालिफाई कर सकते हैं फिजिकल, तो आप इसका अप्लाई ज़रूर करें। ओके, तो आइए हम लोग अब इसका जो है देख लेते हैं कि प्रोसेस इसमें क्या-क्या होगा, selection process क्या है। ओके, तो आइए जल्दी से देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं, इसका selection process जो है ये फिफ्टी नंबर पॉइंट, तो इसका जो selection process जो है सबसे पहले आपका हंड्रेड मार्क्स का इसका जो है एग्ज़ाम होगा वो आपका SSC के द्वारा लिया जाएगा। सबसे मतलब जैसे सबसे पहला काम ये होगा कि आपका ये जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा वो SSC के द्वारा, कितना नंबर का, सौ नंबर का। ओके, इसके बाद आप यदि इसमें क्वालिफाई करते हैं तो आपका फिजिकल टेस्ट होगा, है ना, मतलब जैसे कि आपको दौड़ना पड़ेगा और फिर आपका मतलब जैसे कि हाइट चेस्ट नापा जाएगा, ये आपका होगा ये जैसे कि एग्जामिनेशन के बाद, और इसमें आपको ओनली जो है क्वालिफाई करना है। ओके, अब आइए, अब आपका आप यदि इसमें फिजिकल में और मतलब जैसे कि हाइट चेस्ट मेजरमेंट में आप पास कर जाते हैं तो आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और ये जो है Delhi police के द्वारा लिया जाएगा और ये फिजिकल टेस्ट भी Delhi police के द्वारा जो द्वारा लिया जाएगा। ओके, तो आपका ये जो टाइपिंग जो टेस्ट होगा वो आपका 25 नंबर का होगा और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका मेरिट जो होगा बनेगा वो इस पे और इस पे जो दोनों मिला के बनेगा। ओके, तो टाइपिंग भी इसमें जो बहुत ही ज़्यादा ये ज़्यादा ज़रूरी है, तो आप लोग थोड़ा अच्छा से टाइपिंग का मतलब जैसे स्पीड ये सीख के रखिएगा जो इसमें आप अच्छा खासा स्कोर जो है ला सके। ओके, और इसके बाद आपका जो है टाइपिंग के बाद ये कंप्यूटर टेस्ट होगा एक, मतलब जैसे इसमें आपको एम एस जो मतलब ऑफिस से, ओके, मतलब जैसे कि वर्ड से, एक्सेल से और जो है पावर पॉइंट से आपको इसमें क्वेश्चन पूछा जाएगा, मतलब आपको जो है बना के दिखाना पड़ेगा, जो आपको फॉर्मेट जो है दिया जाएगा, जैसा आपको पेज में लिखा रहेगा उस टाइम में आपको बनाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा। ओके, तो आइए आपको जो दिखाते हैं वो भी कि आपको कंप्यूटर टेस्ट में आपको क्या करना पड़ेगा, और ये जो है वो आपका क्वालिफाइंग है। ओके, तो आपका जो स्कोर वाला होगा वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा जो कि SSC के द्वारा लिया जाएगा, और उसके बाद ये तीनों का तीनों आपका जो है Delhi police के द्वारा लिया जाएगा। ओके, तो आइए, और ये आपका इसका जो इन्फॉर्मेशन ये जो है Delhi police के वेबसाइट पे भी आपका ये ये इन्फॉर्मेशन जो है मिलेगा कि कब इसका एडमिट कार्ड आ रहा है, कब इसका जो है रिजल्ट निकला है, सब कुछ आपका ये SSC का भी वेबसाइट पे मिलेगा और Delhi police के वेबसाइट पे मिलेगा। ओके, तो ये मतलब जैसे कि दोनों के कम्बिनेशन से, मतलब जैसे दोनों आ, ये मतलब जैसे कि एक दूसरे को शेयर करके ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहा है SSC और Delhi police. ओके, तो आइए अब हम लोग इसका जो है देख लेते हैं कि इसमें थोड़ा जो है ये निगेटिव जो है वो बहुत ही ज़्यादा रखा गया है, मतलब जैसे आधा नंबर आप लोग ये अच्छा से देख लीजिए। मुझे मुझे लगा कि इसमें जो है 200 नंबर का होगा, मतलब जैसे कि ये 100 क्वेश्चन, तो 200 नंबर का तो ऐसा नहीं है, 100 क्वेश्चन रहेगा और वो आपका 100 नंबर का रहेगा। ओके, और इसमें जो है 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा जो कि SSC MTS में भी रहता है उस टाइप का। और इसमें आपका यहाँ पे देखिए ये 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स। ओके, और इसमें जो निगेटिव जो रखा है वो आधा रखा है, पॉइंट फाइव, यानी कि दो गलत पे आपका जो है मतलब एक नंबर कट जाएगा। तो इसलिए मतलब जैसे ये SSC में रहता है मेनली कि चार गलत पे एक नंबर कटता है, है ना, पॉइंट जो है टू फाइव, लेकिन इसमें जीरो पॉइंट फाइव है। तो आप लोग थोड़ा सा निगेटिव इसमें जो बहुत ही ज़्यादा है, तो आप लोग आ, ये एग्ज़ाम के टाइम अच्छा से ध्यान में रखिएगा ये बात को। ओके, अब आइए ये आपका जो है कंप्यूटर जो एग्जामिनेशन होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में। ओके, हाँ, तो आप हिंदी या इंग्लिश कोई भी लैंग्वेज चूज करके इसका जो एग्जाम आप दे सकते हैं। ओके, अब आइए ये जो हंड्रेड जो नंबर का जो आपका ये एग्जाम होगा इसमें आपका क्या रहेगा, तो जनरल अवेयरनेस का आपका जो है बीस क्वेश्चन रहेगा बीस नंबर का, और आपका इसमें जो है ये मैथ्स का आपका रहेगा क्वेश्चन बीस क्वेश्चन रहेगा बीस नंबर का, और फिर आपका जो है रीजनिंग का रहेगा पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर का। ओके, और ये इंग्लिश का रहेगा पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर का, यानी कि मतलब जो भी जनरली रहता है SSC का पच्चीस पच्चीस पच्चीस, लेकिन इसमें आपका इसको जो है बीस बीस कर दिया गया है और जो पाँच पाँच नंबर आपका जो काट लिया, यानी कि दस नंबर इसमें से काटा गया है। तो ये जो आपका जो दस नंबर जो काट के इसमें जो है कंप्यूटर जो है डाल दिया गया। ओके, तो आपको ये दस क्वेश्चन कंप्यूटर को भी देखने को मिलेगा और उसमें आपका टॉपिक जो है दे दिया है। तो हम भी जैसे कि कंप्यूटर का बहुत सारा एन वी एस से रिलेटेड वीडियो जो डाले थे तो उसमें जो ज़्यादा से ज़्यादा कंप्यूटर का सभी टॉपिक से लिए हैं, तो आप लोग अच्छा से जाके ये देख सकते हैं। और यदि होगा तो आपको कंप्यूटर से ये इसमें तो टॉपिक जो है दे दिया है तो अच्छा है, फंडामेंटल से, एम एस एक्सेल से, एम एस वर्ड से, कम्युनिकेशन से, इंटरनेट से, डब्ल्यू डब्ल्यू से, और आपका जो है वेब ब्राउजर से क्वेश्चन आपके मतलब जैसे कि आएंगे। ओके, तो आप लोग थोड़ा कंप्यूटर का भी अच्छा से देख लीजिएगा क्योंकि दस नंबर का है, तो जो भी नंबर मिल जाए सभी नंबर आपका जॉब के लिए इंपॉर्टेंट ही होता है। ओके, आइए दोस्तों अब हम लोग इसमें सबसे ये देख लें कि इसका फीस कितना है। तो कुछ मतलब जो है नया नहीं है फीस, लेकिन आइए आपको जो है दिखा देते हैं क्योंकि SSC का जो फीस रहता है वही है। तो थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग फीस इस, इसका क्या है। और इसका जहाँ तक सेंटर का बात है तो जो SSC का होता है तीन सेंटर आप जो है मतलब ये चूज कर सकते हैं कोई भी रीजन से है ना, जहाँ से भी आप ये अप्लाई कर रहे हैं, मतलब जैसे कि SSC का जो अप्लाई कर रहे होंगे उनको ये पता होगा। ओके, आइए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए फीस जो है वो आपका हंड्रेड जो रुपीज़ है ओनली। और जो भी मतलब जैसे ये women candidate and candidates belonging to S C, S T, दिव्यांग और एक्स सर्विसमैन, उनको फीस नहीं लगेगा। ओके, उनको छूट है फीस में। ओके, तो जो ये जनरल हैं, you are हैं, ई ई ई डब्ल्यू एस है और जो ओ बी सी हैं उनको हंड्रेड रुपीज़ का फीस लगेगा। लेकिन आप लोग थोड़ा मतलब अच्छा से अप्लाई करिएगा, करेक्शन का झंझट नहीं रखिएगा, और मतलब नहीं तो आपको बाद में दो सौ रुपया देना पड़ेगा कोई भी कैटेगरी से हो। ओके, तो आप इस बात को थोड़ा अच्छा से ध्यान में रख के अप्लाई कीजिएगा। तो दोस्तों आइए अब हम लोग जो है देख लेते हैं कि इसका हाइट और जो भी फिजिकल वाला जो पार्ट है वो इसका क्या है। ओके, तो आइए हम लोग थोड़ा सा जल्दी से देख लेते हैं इसका फिजिकल वाला पार्ट। तो दोस्तों देखिए इसका फिजिकल वाला जो है पार्ट वो आपका क्वालिफाइंग है, लेकिन इसमें जैसे मतलब आपका अप टू एज दे दिया है, क्योंकि जो मतलब जैसे एक्स सर्विस मैन होंगे वो तो मतलब थोड़ा जो है ज़्यादा मतलब जैसे कि एज के होंगे, और जो मतलब ये ऐसे भी फ्रेश कैंडिडेट भी अप्लाई करेगा है ना, मतलब जैसे एससी होंगे, एसटी होंगे तो वो मतलब जैसे कि तीस साल तक होंगे, और कोई मतलब जैसे कि रिजर्वेशन का लेंगे लाभ तो वो मतलब जैसे कि ज़्यादा एज के होंगे, तो इसीलिए आपका इसमें एज वाइज बांटा गया है। तो जो तीस साल तक के होंगे उनके आ, उनके लिए सात मिनट में सोलह सौ मीटर का जो है रेस होगा, आपको ये जो है क्वालिफाई करना पड़ेगा, और आपको साढ़े बारह फीट का लॉन्ग जंप होगा और साढ़े तीन फीट का हाई जंप। जो तीस से चालीस साल के होंगे बीच के, आ, उनको आठ मिनट में सोलह सौ मीटर और साढ़े ग्यारह फीट का ये आपका जो है लॉन्ग जंप होगा और सवा तीन फीट का आपका ये मतलब हाई जंप होगा। ओके, और जो चालीस साल से ऊपर के होंगे मेल कैंडिडेट, ये सब मेल का है, तो उनको ये नौ मिनट में सोलह सौ मीटर और जो आपका इसके बाद साढ़े दस फीट का आपका लॉन्ग जंप होगा और तीन फीट का हाई जंप होगा। ओके, अब आइए जो महिला कैंडिडेट हैं आ, उनके लिए तीस साल तक का ये, मतलब जैसे जिनका एज होगा उनको पाँच मिनट में आठ सौ मीटर, नौ फीट का लॉन्ग ये आपका जो है लॉन्ग जंप और तीन फीट का हाई जंप। ओके, और जो तीस साल से चालीस साल के होंगे आ, उनके लिए छः मिनट में आठ सौ मीटर और आठ फीट का लॉन्ग जंप और अढ़ाई फीट का आपका हाई जंप होगा। ओके, और जो चालीस साल के ऊपर के होंगे उनके लिए सात मिनट में आठ सौ मीटर और ये सात फीट का लॉन्ग जंप और आपका जो है सवा दो फीट का हाई जंप आपका होगा। ओके, तो दोस्तों ये जो मतलब जैसे इसका प्रोसेस है ये आपका टोटल मतलब जैसे फिजिकल जो टेस्ट होगा वो है। और एक बार आप ये जो है देख लीजिए कि इसमें हाइट और चेस्ट का क्या है, तो मेल के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपका जो है मतलब होना चाहिए। और जो मतलब जैसे ये हिल एरिया से पहाड़ी क्षेत्र से, तो उन यदि उनके पास हिल एरिया सर्टिफिकेट है तो उनको पाँच सेंटीमीटर का छूट मिलेगा और जो एसटी कैंडिडेट हैं उनको भी पाँच सेंटीमीटर का छूट मिलेगा। ओके, तो ये आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और ये जिनको छूट मिलेगा उनको एक सौ साठ सेंटीमीटर का होना चाहिए हाइट। ओके, ये मेल के लिए है। आइए अब आगे, इसमें जो है ये चेस्ट जो है मेल के लिए वो आपका अठहत्तर सेंटीमीटर हो, मतलब जैसे होना चाहिए और ये एक्सपेंशन के साथ मतलब जैसे फुलाने के बाद आपका 82 सेंटीमीटर होना चाहिए। ओके, और इसमें आपको पाँच सेंटीमीटर का छूट मिलेगा। तो जो मतलब ये मतलब जैसे हिल एरिया में होंगे, जैसा कि ऊपर लिखा गया है, ये सर्टिफिकेट होना आपका जो है ज़रूरी है और एसटी कैंडिडेट होना चाहिए तो उसको पाँच सेंटीमीटर का छूट मिलेगा। ओके, अब आइए, अब आपका जो है फीमेल कैंडिडेट का आपका मतलब जैसे हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए और आपका पाँच सेंटीमीटर का छूट मिलेगा। सेम बात आपका जैसे इसमें भी है, आ, मतलब जैसे कि हिल एरिया से हैं तो आपको पाँच सेंटीमीटर का छूट मिलेगा और, और आपका जो इसमें एस सी एस टी जो है ये दोनों दे दिया है, महिला में एस सी एस टी दोनों। ओके, आ, आपका इसमें जैसे मेल में क्या था कि ओनली मतलब जैसे ये मतलब एस टी दिया है, लेकिन इसमें आपको फीमेल में एस सी एस टी दोनों को पाँच सेंटीमीटर का छूट मिलेगा, यानी कि एक सौ बावन तक भी रहेगा तो आपको ले लिया जाएगा। ओके, तो आपका जो है ये सब था दोस्तों फिजिकल टेस्ट से रिलेटेड। और अब आइए आपका जो है लास्ट कंप्यूटर वाला जो है, है ना, कंप्यूटर वाला इसमें क्या होगा आपको जो है वो दिखा देते हैं और फिर आपका इसमें सभी जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट मतलब जैसे कि हम लोग कवर कर ही चुके हैं। और आपको यदि कुछ पूछना है, जानना है तो कमेंट्स कीजिएगा, रिप्लाई जो देने का कोशिश किया जाएगा। ओके, तो दोस्तों आइए हम लोग इसका जो है कंप्यूटर बेस्ड वाला जो एग्जाम होगा, मतलब जैसे कि टेस्ट होगा कंप्यूटर के लिए, ये जो है एम एस ऑफिस से क्या पूछेगा, आइए हम लोग जल्दी से देख लेते हैं।
देखिए दोस्तों, ये आपका जो है कंप्यूटर टेस्ट जो होगा ये आपका आ, मतलब जैसे मेनली आपका जो है एम एस ऑफिस से पूछा जाएगा। ओके, और इसमें एम एस वर्ड से आपको जो है ये दस मिनट का दिया जाएगा टाइम, है ना। और एक जैसे कि पेज आपको दे दिया जाएगा और उसमें आपको ये सब चीज़ आना मतलब जैसे कि चाहिए, है ना। आपको ये जो है मतलब जैसे कि ये वाला ये अंडरलाइन क्या करेंगे, है ना, मतलब जैसे कि अलग अलग फॉन्ट देगा वो आपको जो है दिखाना पड़ेगा उसमें, है ना। मतलब आपको मतलब जैसे कि लेफ्ट मार्जिन राइट मार्जिन मतलब सभी चीज़ आप थोड़ा ये इसका जो है एम एस वर्ड का देख लीजिएगा तो आप ये मतलब आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं। तो आपको इसके लिए भी दस मिनट का मिलेगा टाइम, आपको जो है फिर पावर पॉइंट के लिए भी मिलेगा दस मिनट का टाइम। तो हम लोग जैसे कि कंप्यूटर पे इस पर अच्छा से करेंगे चर्चा, और आपको यदि इसमें कुछ कन्फ्यूजन होगा तो हम लोग बाद में देखेंगे, जब ये होगा तो आपको जो स्पेशल कंप्यूटर का भी हम लोग पढ़ा देंगे आपको, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सब पॉइंट वाइज है तो बहुत ही अच्छा दे दिया है कि आप लोग कुछ आ, मतलब जैसे ये ना रहे संदेह में ना, जैसे कि ना रहे कि क्या आएगा नहीं आएगा। ओके, तो इसमें ये आपको जो है दस मिनट का टाइम दिया जाएगा और सभी से बीस बीस फीचर्स जो है दिया है। ओके, हाँ, सभी से आपको बीस बीस फीचर्स का है। तो ये आप थोड़ा मतलब जैसे कि एम एस ये मतलब जो है ऑफिस अच्छा से देख लीजिएगा तो इसमें क्वालिफाई कर जाइएगा, कोई भारी बात नहीं होगी। ओके, तो जो है ये दोस्तों जो भी इसमें और भी कुछ होगा नया आपको जो भी एग्जाम से रिलेटेड तो हम लोग जो देखेंगे, बात करते रहेंगे टाइम टू टाइम। तो आप लोग इसका जो है सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है देख लीजिए। यदि आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर अप्लाई करें, है ना। और, और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों तो आप जो है लाइक कर दें। आपको यदि कुछ पूछना है कमेंट्स कीजिए, आपको रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा से नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।